आप लगातार alcohol लेते हैं और आप उसके साथ साथ यदि नॉनवेज खाते हैं तो आप ये समझ लीजिए कि आप अपनी गट को डैमेज कर रहे हैं। क्योंकि एक जो रिसर्च हुई है alcohol वाले पेशेंट पे, alcohol वाले पेशेंट जितने भी हैं दुनिया भर में या जो लोग alcohol लेते हैं, लेट एंड अर्ली उनको जो उनका डाइजेशन का प्रोसेस है वो बदल जाता है। आ, वैसे ऑलरेडी कॉमन प्रॉब्लम्स हैं दुनिया में, alcoholic liver disease, non alcoholic liver disease और liver की और भी बीमारियां हैं, हेपेटाइटिस है और या फिर आपका liver सीरियोसिस है, liver कैंसर है, liver में गांठ बन जाना है, जॉइंटिस है, ये सब समस्या ऑलरेडी एग्जिस्ट करती हैं। लेकिन यदि आप alcohol लेते हैं तो ये ये जितनी भी समस्याएं हैं इसका रिस्क आपको डबल हो जाता है और आपकी लाइफ के लिए जो लाइफ थ्रेटनिंग रिस्क है वो आप डेवलप कर लेते हैं। क्योंकि लगातार alcohol यदि आप ले रहे हैं तो आप ये समझ लीजिए कि आप अपनी गट को, गट से मेरा मतलब है कि जिसमें आपका पेनक्रियाज है, आपका liver है, किडनी है, इंटेस्टाइन है, इसको आप रेगुलरली डैमेज कर रहे हैं, inflammation पैदा कर रहे हैं और ये फिर सेंसिटिव हो जाते हैं ये organs और जो आपके सिक्रीशन है उसको आप एबनॉर्मल कर रहे हैं। एक प्रॉब्लम तो ये हो रही है और alcohol से फिर दूसरी प्रॉब्लम्स ये हो रही है कि आपके जो सेरोटोनिन, डोपामाइन, न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं, एंजाइम्स, सॉरी हार्मोन्स हैं, आप उनको न्यूरोकेमिकल्स भी कह सकते हैं, तो उसके सिक्रीशन को भी ये आ, मतलब कहीं ना कहीं एबनॉर्मल करते हैं। और वो ही एबनॉर्मलिटी जो है, क्योंकि आप जब alcohol लेते हैं तो आपके कुछ बायोकेमिकल चेंज होते हैं और आपकी बॉडी alcohol पे गुलाम हो जाती है। यानी कुछ समय के बाद आप देखते हैं कि आप भावनात्मक रूप से, आप शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से अपने को ड्राइव करने के लिए, एग्जीक्यूट करने के लिए आपको alcohol के सपोर्ट की ज़रूरत होती है। और alcohol के बगैर आप विड्रॉल में होते हैं, आपको कमज़ोरी लगती है, आप फोकस नहीं कर पाते, आप एनर्जेटिक नहीं रहते। और यदि आप alcohol ले लेते हैं तो फिर आप एक नॉर्मल स्टेट में नहीं रह पाते। यानी दो एबनॉर्मल स्टेज को आप बिलोंग करते हैं, एक शारीरिक और एक मानसिक। तो आज हम बात करेंगे कि गट को क्या नुकसान होता है और उससे फिर कैसे आप बीमार होते हैं। मोस्ट ऑफ द स्टडीज़ ये हमें सजेस्ट करती हैं कि आपकी गट के लिए जो सबसे बुरा है वो हद से ज़्यादा जंक फूड, प्रिजर्वेटिव फूड जिसमें कि शुगर कंटेंट्स हैं, यानी हद से ज़्यादा शुगर का इंटेक आपकी गट के लिए बुरा है। सेकंड, स्मोकिंग इज़ बहुत ज़्यादा बुरा है आपकी गट के लिए। और तीसरा है आपका alcohol. इन तीनों का यदि कंजम्पशन आप कर रहे हैं तो आप ये समझ लीजिए कि आप अपनी गट को डैमेज कर रहे हैं, सेंसिटिव कर रहे हैं। इससे फ्यूचर में आपको प्रॉब्लम्स ये होंगी कि आपको आ, मतलब गैस ज़्यादा बनेगी, आपका ब्लोटिंग होगा, और आपकी इंटेस्टाइन्स ड्राई हो जाएंगे और आपको कॉन्स्टिपेशन आएगा, आईबीएस कुछ लोगों को हो जाता है। और एक स्टडी के अनुसार 50% जो लोग रेगुलरली alcohol लेते हैं और बहुत ज़्यादा तला भुना खाते हैं और ज़्यादा जंक फूड लेते हैं या फिर मटन बहुत ज़्यादा खाते हैं, उनको एनोरेक्टल प्रॉब्लम्स होंगे। एनोरेक्टल प्रॉब्लम्स से मेरा मतलब है सीधे से कि आपका जो स्टूल पास करने का पैसेज है उसमें आपको गांठ बन सकती है, पाइल्स हो सकता है, फिस्टुला इन्फेक्शन हो सकता है और आपको फिज़र हो सकता है। मतलब एक शार्प पेन आपको होगा, कभी-कभी आपको ब्लड आ जाता है, कभी-कभी इंटेस्टाइन भी डैमेज हो जाती है। तो ये सब रिस्क आपके साथ है। तो आप यदि ऐसा कर रहे हैं तो आपको इमीडिएटली इसको स्टॉप करिए, COUNSELING कराइए, डॉक्टर से परामर्श लीजिए, CONSULTATION लीजिए। दूसरा है अलार्मिंग साइन इसमें यह है कि यदि आपको एनल पैसेज से ब्लड आता है या आपका लगातार आ, मतलब वेट कम हो रहा है या फिर आपको जॉइंडिस आ रहा है या आपका हीमोग्लोबिन यानी ब्लड कम हो रहा है, तो आप ये समझ लीजिए कि आपको कोई ना कोई अलार्मिंग सिम्टम्स है और आपकी कंडीशन फिर आगे और ज़्यादा डिटोरेट होगी। तो इमीडिएटली आप डॉक्टर को कंसल्ट करिए। ये एक लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन डेवलप हो जाती है। उसके बाद ये आता है कि आखिर गट को फिर कैसे रिस्टोर किया जाए। देखो, गट को रिस्टोर करने का सीधा सा तरीका है स्टॉप alcohol, स्टॉप स्मोकिंग और एक्सेसिव जो आपका जंक फूड है, प्रिजर्वेटिव फूड है और जो शुगर का इंटेक है उसको लिमिटेड करिए। आप अपने खाने में probiotics plus fibre, easily digestible food शामिल करिए। लाइक पोहा खाइए, खिचड़ी खाइए, दलिया खाइए, ये सब घोल खाइए और आप फ्रूट्स के अंदर चुकंदर खाइए, गाजर खाइए और आ, आप एप्पल खाइए, पपैया खाइए। तो ये सब आपके हेपेटो प्रोटेक्टिव मतलब medicine है नेचुरली। इसका मतलब ये है कि ये आपके liver को रिस्टोर्स करते हैं। liver में जो स्कार्स हुए हैं, डैमेज हुए हैं, जो ब्लीडिंग हुई है, इवन उसको भी आ, मतलब रिस्टोर करने में पपैया और चुकंदर मदद करते हैं। और आपके आ, जो गट है वो आप जितना उसको normal easily digestible form food की देंगे वो आपकी गट उतना ही रिजॉइस करेगी। तो जितना कम से कम आप आ, ये सब डालें, पैक्ड फूड, जंक फूड और ये सब अवॉइड करें, तो नेचुरली आप देखेंगे कि आपकी गट काफ़ी रिस्टोर हो गई है, हील हो गई है और आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो रेगुलेट हो गया है। तो फिर आपको स्टूल भी नॉर्मली पास होगा, गैस भी कम बनेगी और अच्छे से भूख भी लगेगी। लेकिन इस प्रक्रिया को आ, बदलना होगा, क्योंकि आप यदि इस एडिक्शन में हैं, ये सब चीज़ें डाल रहे हैं आप अपने गट में, तो पहले आपको इनको बंद करना होगा। और इस इस प्रोसेस में आपको COUNSELING लेनी होगी, आपको आ, कुछ दवाइयाँ की भी ज़रूरत पड़ सकती है और एक अंडरस्टैंडिंग बनानी पड़ेगी, स्कैनिंग करना पड़ेगा, एक liver को देखना पड़ेगा, आपकी गट के देखना पड़ेगा। और कई बार इन केसेस में देखा जाता है कि विटामिन बी ट्वेल्व डी की भी काफ़ी डेफिशिएंसी हो जाती है, तो हमें उस पार्ट को भी देखना होगा। यदि वो डेफिशिएंसी हुई तो फिर आपको डिप्रेशन और एंजाइटी भी साथ में आएगा। तो ये एक कॉम्प्लिकेटेड कंडीशंस होती है। इसको आप समझें, अपने सिम्टम्स को समझें, अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें और राइट medicine लें और फिर आप अपनी लाइफ स्टाइल को मॉडिफाई करें। Thank you very much and take care yourself.